Good morning students. I am Doctor Pooja Saxena, Geography Department, Government College Bundi. हमारे पेपर Geography of India Bharat के भूगोल के अंतर्गत हमने क्लाइमेट ऑफ इंडिया भारत की जलवायु का अध्ययन प्रारंभ किया था। हमने जाना कि भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून प्रकार की है। जलवायु का जो महत्वपूर्ण नियंत्रक कारक है वह है मानसून। इसलिए हमने भारतीय मानसून की क्रियाविधि का अध्ययन प्रारंभ किया था कि भारतीय मानसून किस प्रकार से क्रियान्वित होता है। इस हेतु हमने दो सिद्धांतों के, दो प्रचलित सिद्धांतों के अंतर्गत अध्ययन प्रारंभ किया। हमने क्लासिकल थियरी के अंतर्गत थर्मल कॉन्सेप्ट, तापीय संकल्पना को देखा और दूसरी ओर हमने अभिनव मतों के अंतर्गत आईटीसीजेड हाइपोथेसिस का अध्ययन किया। आज हम Jet Stream Theory का अध्ययन करेंगे। अध्ययन से पूर्व आप जानिए कि जेट स्ट्रीम होती क्या है। देखिए, जेट स्ट्रीम एक तेज चलने वाली फास्ट फ्लोइंग नैरो जोन के अंतर्गत, सकड़े क्षेत्र के अंतर्गत बहने वाली वायु राशि है, जिसका प्रवाह पृथ्वी से 6 से 14 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। ये जो क्षेत्र है वह क्षोभ सीमा और पछुआ हवाओं के पवन संचार क्षेत्र के अंतर्गत आता है या समताप मंडल की निचली सीमा के अंतर्गत भी इसका प्रवाह क्षेत्र माना जा सकता है। हम वायुमंडल की संरचना का अध्ययन करें तो देखिए, पृथ्वी के संपर्क में रहने वाली, जैसा कि आप जानते हैं, सबसे निचली परत परिवर्तन मंडल, परिवर्तन मंडल होती है। उसके बाद क्षोभ सीमा की स्थिति और क्षोभ सीमा के बाद समताप मंडल की स्थिति। तो ये माने कि क्षोभ सीमा और पछुआ हवाओं का जो पवन संचार क्षेत्र है वहाँ पर जेट स्ट्रीम का प्रवाह होता है। जब हम विभिन्न मंडलों की ऊंचाइयों की बात करते हैं तो विभिन्न स्थानों पर इसकी ऊंचाई भिन्न प्रकार की होती है। जैसे भूमध्य रेखा पर ये ऊंचाई 16 से 18 किलोमीटर औसत मिलेगी परिवर्तन मंडल की, तो ध्रुवीय क्षेत्रों में ये 8 से 10 किलोमीटर की ऊंचाई तक ही विद्यमान होते हैं। तो जो ऊपरी वायुमंडलीय ये पवन संचार है ये मूलतः 20 डिग्री से 35 डिग्री अक्षांशों के बीच प्रवाहित होता है। ये टर्म जेट स्ट्रीम 1939 से पहले प्रयोग में नहीं ली जाती थी। आप ये जानें कि कार्ल गुस्ताफ रॉस्बे, एक जर्मन मेट्रोलॉजिस्ट को श्रेय दिया जाता है इस टर्म को अन्वेषित करने के पीछे। लेकिन एक जर्मन एक अन्य जर्मन मेट्रोलॉजिस्ट सीकॉफ ने सबसे पहले अपनी रिसर्च पेपर में इस टर्म का प्रयोग किया। जर्मन शब्दावली में स्ट्रेल स्ट्रोमंक यानी जेट स्ट्रीम का प्रयोग किया। ये वायु राशि मुख्यतः सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान पायलट्स के द्वारा नोटिस की गई। जब वो नॉर्थ अमेरिका और यूरोप के मध्य उड़ रहे थे तब उन्होंने इस तीव्र पवन संचार का अनुभव किया और फिर इस पर काम होना शुरू हुआ। देखिए, भारत के संदर्भ में हम जेट स्ट्रीम हाइपोथेसिस को तीन आधारों पर समझ पाएँगे। नंबर वन, हिमालय और तिब्बत पठार की स्थिति के संदर्भ में, जो कि एक यांत्रिक अवरोध के रूप में काम करता है और एक हाई लेवल हीट सोर्स यानी उच्च तलीय ऊष्मा स्रोत के रूप में अपनी भूमिका निभाता है। दूसरी हम बात करेंगे परिध्रुवीय भंवर यानी सरकम पोलर विंड्स, जो कि उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों के ऊपर उच्च तलीय चक्राकार संचार है। और तीसरा हम देखेंगे परिवर्तन मंडल में जेट स्ट्रीम का संचार और उसकी स्थिति के संदर्भ में। देखिए, आर्कटिक जोन, जैसा कि आप जानते हैं, आर्कटिक जोन जो कि सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट और पोलर हाई प्रेशर बेल्ट के मध्य का क्षेत्र है। आर्कटिक जोन में क्योंकि तापमान बहुत कम होते हैं तो हवाएँ ऊपर से नीचे की ओर उतरती हैं। ऊपर की ऊपरी वायुमंडल की हवा भारी होकर ठंडी होती है, क्योंकि भारी होकर नीचे उतरती हैं, सभी हवाएँ सेंटर की ओर झपटती हैं और सेंटर पर आने के बाद वो फिर से संचारित होती हैं ऊपर की ओर। तो ये एक वृत्ताकार चक्राकार फॉर्म में परिध्रुवीय भंवर निर्मित होते हैं। तो ध्रुवों के ऊपर उच्च तलीय परिध्रुवीय भंवर निर्मित होते हैं। इस उच्च तलीय निम्न दाब के चारों ओर हवा चक्रवातीय क्रम में भंवर के रूप में प्रवाहित होती है। चक्रवाती क्रम जो है वो एंटी क्लॉकवाइज होता है, यानी घड़ी की सुइयों के विपरीत दिशा में होता है। अब एशिया के ऊपर हम बात करें, एशिया के ऊपर एशिया के ऊपर इसकी दशा सामान्य रूप से पश्चिम से पूर्व दिशा में होती है। तो इस उच्च तलीय पवन संचार के भूमध्य रेखा की ओर वाला जो भाग है उसको जेट स्ट्रीम कहते हैं। जेट स्ट्रीम जो कि मिएंडर बनाती हुई शेप जैसी होती है, ठीक है, एक लहरनुमा संरचना जिसमें एक श्रृंग है और दूसरा गर्त है, ठीक है, क्रेस्ट है एंड ट्रॉफ है, उस प्रकार की संरचना होती है। अब भारत के संदर्भ में जो ये जो उच्च तलीय पछुआ जेट स्ट्रीम की स्थिति है, ये आप माने कि 20 डिग्री से 35 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य होती है। तो परिध्रुवीय भंवर के अधिक दक्षिण तक प्रसार के कारण जो आईटीसी है वो अपनी सामान्य स्थिति से और दक्षिण की ओर चला जाता है। कब? शीत ऋतु में। जब शीत ऋतु होती है, सूर्य दक्षिणायन होते हैं, तो आईटीसी जब दक्षिण की ओर खिसकता है तो जो उच्च तलीय पछुआ जेट स्ट्रीम है वो भी खिसकती है और उसकी जो स्थिति है वो 20 डिग्री से 35 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य हो जाती है। अब जो हिमालय और तिब्बत का पठार है वो एक यांत्रिक अवरोध की तरह काम करता है और इस उच्च तलीय पछुआ जेट स्ट्रीम का द्विशाखन बाइफर्केशन हो जाता है। जो उत्तरी शाखा है वो तिब्बत के पठार के उत्तर में चापाकार रूप में पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित होती और जो मुख्य शाखा है वो तिब्बत के पठार और हिमालय के दक्षिण में पश्चिम से पूर्व प्रवाहित होती है। अब देखिए, ये जाने कि जो मुख्य शाखा है जेट स्ट्रीम की, वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के ऊपर से होकर चक्रवातीय मार्ग का यानी एंटी क्लॉकवाइज मार्ग का अनुसरण करती है, जिसके कारण उसके मार्ग की दिशा की दाहिनी ओर प्रति चक्रवातीय पवन संचार होने लगता है। देखिए, घड़ी की सुइयों के अनुरूप जो प्रवाह है वो एक चक्राकार क्रम में है, ठीक है, और जो प्रति चक्रवातीय प्रवाह होता है वो क्लॉकवाइज होता है। तो एंटी क्लॉक से प्रारंभ होकर क्लॉकवाइज, परिणाम स्वरूप जेट स्ट्रीम के जो दक्षिणवर्ती भाग है यानी अफगानिस्तान और पाकिस्तान के पश्चिमी भाग के ऊपर, वहाँ पर एक उच्च तलीय उच्च दाब बनता है और पवन संचार प्रति चक्रवातीय क्रम में होने लगता है, यानी कि हवा जो है वो ऊपर से नीचे की ओर बैठने लगती है। हवाओं का प्रवाह सर्कुलर फॉर्म में, हवा भारी होकर उसका नीचे की ओर उतरना और पुनः ऊपर की ओर प्रवाहित होना। तो प्रतिचक्रवाती क्रम के कारण वायुमंडलीय दशा बहुत स्थिर हो जाती है, मौसम शुष्क होता है, साफ होता है और क्योंकि उच्च तलीय जेट स्ट्रीम है उसके कारण मौसम में सामयिक परिवर्तन भी होते हैं। क्योंकि शीतोष्ण कटिबंधीय निम्न दाब की जो स्थिति है वो इस पछुआ जेट स्ट्रीम के नीचे रहती है और ये जेट स्ट्रीम के साथ ही उसके प्रभाव में उसके नीचे नीचे पश्चिम से पूर्व दिशा में रूम सागर के ऊपर से होते हुए उत्तर पश्चिमी पाकिस्तान और उत्तर पश्चिम भारत तक आते रहते हैं। और ये तूफान एक फ्रंटल साइक्लोन के रूप में नहीं होते हैं बल्कि एक लहर के रूप में होते हैं। तो शीत ऋतु में ये स्थिति है। इसके बाद अब अप्रैल से जब सूर्य की उत्तरायण स्थिति प्रारंभ होती है यानी इक्कीस मार्च के बाद, तो जिस कारण जो धरातलीय उच्च दाब वायु दाब है वो कमज़ोर होने लगता है, जिस कारण शीत ऋतु में जो इसका 20 डिग्री से 35 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक बढ़ा हुआ भाग था वो उत्तर की ओर खिसकने लगता है, जिस कारण जो पछुआ जेट स्ट्रीम की दक्षिणी शाखा है वो अब दक्षिण में कायम नहीं रह पाती, ठीक है, वो दक्षिण में कायम नहीं रह पाती और भारत से जेट स्ट्रीम का पूर्ण लोप मध्य जून और उसके बाद ही संभव हो पाता है। कहने का तात्पर्य ये है कि जब सूर्य की उत्तरायण स्थिति प्रारंभ होती है, जब उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु प्रारंभ होती है, उस स्थिति में सूर्य उत्तरी गोलार्ध में जब सीधा चमकता है तो उस स्थिति में I T C Z जो है उसका खिसकाव भी उत्तर की ओर होने लगता है। उस स्थिति में जो जेट स्ट्रीम है वो भी उत्तर की ओर खिसकती है और जो शीतकालीन जो भंवर बने थे उनकी गतिक शक्ति भी ढीली पड़ने लगती है, उसमें शिथिलता आने लगती है। पछुआ जेट स्ट्रीम जो कि हिमालय के दक्षिण में सक्रिय थी वो अब उतनी सक्रिय नहीं रह पाती और जून तक आते आते इस जेट स्ट्रीम का लोप हो जाता है भारत के, के अंतर्गत। अब अप्रैल मई में उत्तर पश्चिम पाकिस्तान और उत्तर पश्चिम भारत पर सूर्य ताप से धरातल के गर्म होने के कारण धरातल पर तापीय निम्न दाब बना रहता है, परंतु जब तक इस धरातलीय निम्न दाब के ऊपर जेट स्ट्रीम की स्थिति बनी रहती है, इस उच्च तलीय उच्च दाब से जो नीचे बैठने वाली हवा है वो धरातलीय जो तापीय निम्न दाब से वायु के ऊपर उठने को रोकती है। देखिए, क्यों जब तक ये जेट स्ट्रीम क्षेत्र बना रहता है तो जो धरातलीय हवा है वो उसको ऊपर उठने नहीं देता, जिस वजह से मौसम गर्म और शुष्क बना रहता है। क्यों बना रहता है? क्योंकि उसका वाष्पीकरण नहीं हो पाता। ठीक है, यही कारण है कि जो अप्रैल मई मंथ है उसमें उच्च तापमान है लेकिन वर्षा नहीं हो पाती है। न्यून वायुदाब केंद्र बनता है लेकिन वर्षा नहीं हो पाती है इस जेट स्ट्रीम के पूर्ण लोप नहीं होने की वजह से। फिर जून के प्रथम सप्ताह में जब भारत के ऊपर से पछुआ जेट स्ट्रीम उत्तर की ओर ज़्यादा खिसक जाने से समाप्त हो जाती है, यानी जेट स्ट्रीम की स्थिति तिब्बत के पठार के उत्तर में हो जाती है, तो उस स्थिति में ईरान के उत्तरी और अफगानिस्तान के ऊपर इस उच्च तलीय जेट स्ट्रीम का प्रवाह मार्ग चक्रवातीय वक्र के रूप में होता है, घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में होता है, जिस कारण वायु के ऊपरी भाग में लोज डेवलप होते हैं और चक्रवातीय दशा बन जाती है। तो इस उच्च तलीय निम्न दाब की स्थिति भारत पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम तक हो जाती है, जिसके निचले धरातल पर पहले ही तापीय निम्न दाब बन चुका होता है। क्यों बन चुका होता है? अत्यधिक तापमान की वजह से बन चुका होता है। तो इस स्थिति के कारण नीचे से हवा ऊपर तो उठती ही है, धरातलीय निम्न दाब के कारण के ऊपर स्थित जो उच्च तलीय निम्न दाब है वो नीचे से ऊपर उठने वाली हवा को और ऊपर खींचता है, जिस कारण दक्षिण पश्चिम मानसून का बर्स्ट हो जाता है। तो उत्तरी गोलार्ध के ग्रीष्मकालीन स्थिति की तुलना में दक्षिणी गोलार्ध में विपरीत स्थिति होती है। जो दक्षिण ध्रुवीय भंवर है वो अत्यधिक विस्तृत हो जाता है, जिसका विस्तार भूमध्य रेखा के करीब तक हो जाता है, और जो इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस है वो भूमध्य रेखा के उत्तर धकेल दी जाती है। और दक्षिण ध्रुवीय भंवर के इस पुश फैक्टर के कारण जो दक्षिण पूर्वी व्यापारिक वायु है वो भूमध्य रेखा को पार करने पर विक्षेप बल के कारण दक्षिण पश्चिम दिशा वाली होकर तेजी से भारत के ऊपर झपटती है।
Deflective deflective force, Coriolis force, जो कि पृथ्वी के घूर्णन की वजह से उत्पन्न होता है पश्चिम से पूर्व दिशा में। तो दक्षिणी गोलार्ध में ये स्थिति है कि वहाँ पर टेम्परेचर्स, वहाँ पर क्योंकि शीत ऋतु है, I T C Z जो है उसका खिसकाव उत्तर की ओर होता है, परिणाम स्वरूप वो भूमध्य रेखा तक पहुँच जाता है और वो भी अपनी भूमिका निभाता है। तो स्मरणीय है कि जो अंतरा उष्णकटिबंधीय अभिसरण है I T C Z, उसका तीव्र गति से उत्तर की ओर बढ़ना और दक्षिण के जो सरकमपोलर वर्ल्ड हैं उनका, उनको और धकाल, धकेलना, वो मूलतः वजह होती है मानसून बर्स्ट की, ना कि जैसे तापीय संकल्पना कहती है कि उत्तर पश्चिम भारत में जो धरातलीय तापजन्य न्यून दाब है वो चूषण यानी सक्शन और सकिंग की क्रिया के कारण ऐसा करता है, ऐसा नहीं होता है। जेट स्ट्रीम जो है उसका लोप हो जाता है और दक्षिण ध्रुवीय जो भंवर हैं उनके पुश फैक्टर की वजह से मानसून बर्स्ट की स्थिति उत्पन्न होती है। देखिए, अपर एटमॉस्फेयर में, अपर एटमॉस्फेयर में हालांकि मैप जो यूएस का है, इस संदर्भ में हम, मैंने आपको बताया कि आर्कटिक जोन में जो परिध्रुवीय भंवर उत्पन्न होते हैं उसके नीचे निम्न तलीय दाब की स्थिति बनती है और ये निम्न तलीय दाब की जो दक्षिणी शाखा है वो जेट स्ट्रीम कहलाती है। ये प्रवाह लहरदार होता है जिसमें एक ऊपरी सिरा रिज होता है, नीचे का सिरा ट्रॉफ होता है और इस लहरदार क्रम में भंवर रूप में वायु राशि प्रवाहित होती है चक्राकार क्रम में। ऊपर से नीचे की ओर हवाएं भारी होकर उतरती हैं और नीचे आकर वो पुनः हल्की होकर पुनः ऊपर की तरफ बढ़ती हैं और इस प्रकार का परिध्रुवीय भंवर उत्पन्न होता है। ठीक है, इसके नीचे जेट स्ट्रीम की स्थिति है। जेट स्ट्रीम की फिर भारत के संदर्भ में पोजीशन और भारत में किस प्रकार से मानसून बर्स्ट होता है ये हमने इसके अंतर्गत देखा। तो ये Jet Stream Theory है भारतीय मानसून को समझने की।